प्लार्स इन किचन गार्डन चैनल पर मैं कविता आप सभी दोस्तों का फिर से बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ और उपस्तित हूँ आपके सामने फिर से एक नया वीडियो एक नई जानकारी लेकर जिसमें आज हम बात करेंगे जैकोबिया मारी टिमा प्लांट के बारे म जी हाँ जैकोबिया माय टिमा इसका साइंटिफिक नेम है और सिल्वर रैगवर्ट और डस्टी मिलर ये दो अलग-अलग नाम भी इसी के हैं इस नाम से भी ये प्लांट जाना जाता और ये एक पैरेनियल प्लांट है और ये बहुत एक खूबसूरत सिल्वर कलर का प्लां जो भी हैं आपके पास डेकोरेट कर दीजिए वो कॉर्नर या वो जो जगे आप डेकोरेट करना चाहते हो बहुत ही खूबसूरत हो जाएगी अगर इस प्लांट को आप नाइट में देखेंगे अपने गार्डन में जाकर के तो ये बहुत ही अलग ही तरीके से शाइन करता होती है तो ये वेल्वेट का टेक्श्चर देती है बिलकुल मखमली टाइप की होती है इस प्लांट की हाइट की बात करें तो ये प्लांट देखेए अपी तो कितना छोटा है येह 1 फोट का पौदा है। और मैक्जिमम est जो गम्ले में लगा हुआ है तो जितना बड़ा plant है, उतना बड़ा ही pot होना चाहिए, पॉट size के बारे में भी हम बात करेंगे लेकिन इस plant की height कम से कम 3,5 तिन फिट तक जाती है तो जढ़ा भी नही नहीं होता है और जढ़ा चोटा plant भी नहीं है, तो आप किसी भी ऐसी जगे पे इसको decorate कर सकते हैं इसमें flowers भी आता है लेकिन जब flowers आता है न तो इसकी leaves थोड़ी सी खराब होने लगती है तो बहुत से लोग तो इसके flowers को हटा देते हैं ताकि plant बनावा रहे क्योंकि इसके plant से ज़्यादा खूबसूरत इसकी leaves होती है और leaves ही इसकी सबसे ज़्यादा attractive होती है अगर आप इसे जमीन में लगा दे तो शायद इसकी थोड़ी और height बढ़ जाए लेकिन आपको अगर कोई एक corner या एक जगह decorate करना है तो यह plant सबसे best option होता है pot size की बात करें तो 8 inch से लेके 12 inch तक का गमला इसके लिए sufficient होता है अगर आप terrace या balcony gardening करते हैं तो उसके लिए यह sufficient है soil mix की बात करें तो आपको इसके लिए sandy soil बनानी है क्योंकि यह एक semi shade area का plant है यहनि कि आपको इसको semi shade में place करना है जहां पर कम से कम धूप आए लेकिन धूप मिलना चाहिए इससे धूप भी चाहिए लेकिन कम मात्रा में धूप चाहिए 50% sand और 50% garden soil और 20% compost मिलाके इसे एक बार लगा दीजिए बस फिर यह साल भर तक आपसे कुछ नहीं मांगेगा sunlight की बात करें तो semi shade का यह plant है आपको semi shade area में रखना है अगर आप इसे green net provide कराते हैं तो काफी अच्छे से growth करेगा warm weather इसे बहुत पसंद है इसे लगाने का सही समय होता है फरवरी से लेके नौम बर तक यह perennial plant है लेकिन फिर भी यह plant winter में थोड़ा सा रुख सजाता है अपनी growth रोख लेता है लेकिन कोई भी इसकी पत्ती बगेरा खराब नहीं होती है बस आप इसे sunlight में थोड़ा सा place करके इसी जगे जहां पर सुबह की और शाम की इसके उपर sunlight पढ़ती रहे इसके उपर कीडे की अगर हम बात करें तो इसके उपर वैसे तो कोई कीडा लगता नहीं लेकिन white flies का attack या black effets का attack कभी हो भी जाए आपको ऐसा लगे तो आप neem oil का use कर सकते हैं और इसके उपर से सारे क लिडिरों को हटा सकते है फर्टिवाइजर की बात करें तो साल में एक बार आप पॉस्ट दे दीजिए या गारंडन में मैं जब भी अपने सभी प्लांटस में कंपोस्ट देती हूं तो अपने इन प्लांट्स में भी दे देती हूं किसी को चोड़ती नहीं लेकिन ये indoor प वीडियो आपको पसंद आया होगा जान करी पसंद आयोगे वीडियो को L